इस देश के अंदर जो घटना नासिर और जुनेद के ऊपर घटित हुई है, वो घटना एक ऐसी घटना है जो पूरे देश को हिलाकर रख देती है। हाल ही के वक्त में भारत देश के अंदर जी ट्वेंटी सम्मेलन हो रहा है। आप देख रहे हैं कि जी ट्वेंटी सम्मेलन के चलते भारत देश के अंदर क्या क्या हो रहा है, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के मुँह से एक शब्द नहीं निकल रहा है। एक बात आप मुझे बताइए जनाब, आज नासिर और जुनेद की हत्या हुई है, कल नासिर और जुनेद की जगह किसी मोहित और अमित की भी हत्या हो सकती है।
मोहित और अमित तो हिंदू है, सनातनी है।
नहीं, एक बात आप मुझे बताइए, आप क्या हम माथे पे लिखवा कर चले कि मेरा नाम मोहित है या मेरा नाम अमित है? हम माथे पे लिखवा कर चले क्या?
तो आप गौ तस्करी थोड़ी ना करते।
अरे भैया, गौ तस्करी पर आप एक बात मुझे बताइए, मेरे घर के अंदर गाय पलती है, भैंस पलती है, उनका दूध निकलता है। अब कल को अगर मैं गाय लेने के लिए चला जाऊँ कोई दूसरी स्टेट में और वहाँ से मैं लौट रहा हूँ और मैंने सफेद कुर्ता पजामा पहन रखा हो और मेरे माथे पर तिलक ना लगा हो, तो कुछ दस लोग आए और मेरी गाड़ी के अंदर आग लगा दें तो मेरी भी जान जा सकती है। एक बात आप मुझे बताइए ना, तो लोगों को मिलकर आज नासिर और जुनेद के लिए आवाज उठानी चाहिए। जिस तरीके से जब मुसलमानों के घर पर बुलडोजर चल रहा था तो कुछ लोग खुशी मना रहे थे, लेकिन उस वक्त आपने देखा कि कानपुर के पूर्वांचल के देहात में माँ और बेटी को जला दिया गया। एक और बुलडोजर चलता रहा और माँ और बेटी जलती रही, लेकिन कोई बोलने वाला नहीं। इस देश के अंदर अगर आप इस सरकार से न्याय मांगोगे तो मैंने आपको पहले भी कहा, यह सरकार आपको नफरत देगी। ये सरकार कभी भी किसी को न्याय और इंसाफ नहीं दिला सकती, क्योंकि जिन सरकार की बुनियादी जो है वो झूठ के ऊपर टिकी हो, वो सरकार ज्यादा दिन तक टिक नहीं सकती है। मोदी सरकार पूरी की पूरी झूठ वाली सरकार है, झूठ पर टिकी सरकार है। अगर सिर्फ मात्र 10 दिन के लिए देश के नेशनल टीवी चैनलों पर अगर बैन लगा दिया जाए तो मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूं कि देश से नफरत का समापन हो जाएगा। ये जो सुबह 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 आठ से रात दस तक जो मुर्गा का कार्यक्रम होता है ना, ये मुर्गा लड़ाओ कार्यक्रम जो होता है, ये मुर्गा लड़ाओ कार्यक्रम इस देश को तोड़ने में सबसे अहम भूमिका अदा करता है। इस मुर्गा लड़ाओ कार्यक्रम में पांच पांच हजार रुपए में आने वाले बिकाऊ मौलाना साहब और बिकाऊ पंडित जी ने इस देश का माहौल खराब कर रखा है। ये मौलाना जी और पंडित जी दोनों एक साथ बैठ के चाय की चुस्कियां लेते हैं, लेकिन देश का माहौल खराब करते हैं। ये नेशनल टीवी पर बैठने वाले तमाम न्यूज चैनल वाले गूंगे लाचार हो जाते हैं जब कहीं पर घटना भारतीय जनता पार्टी के इलाके में होती है, जहां पर या बीजेपी की सरकार होती है। एक नेशनल चैनल वाले ने इस खबर को नहीं दिखाया, जब बीजेपी वाले कहते हैं दिखाइए ना हाईलाइट करके। आप गौरक्षा की बात करते हैं ना, गौरक्षा को लेकर नासिर और जुनेद की हत्या हुई है ना। एक बात आप मुझे बताइए, नॉर्थ ईस्ट के तमाम इलाके, असम हो, मेघालय हो, पश्चिम बंगाल हो, गोवा हो, तमाम जगह पर गाय कटती है।
क्यों नहीं जाते वहाँ पर? कराइए बैन। आप सरकार को प्रस्ताव लाइए कि गाय को राष्ट्रीय पशु घोषित करें। आप जनाब एक पत्रकार हैं, आपका नाम जाहिद है। अगर गाय को राष्ट्रीय पशु घोषित किया जाएगा, आपको आपत्ति है?
नहीं।
मोर राष्ट्रीय पक्षी है, आपको आपत्ति थी? बाघ राष्ट्रीय पशु है, आपको आपत्ति थी? नहीं ना? तो अगर गाय राष्ट्रीय पशु घोषित हो गई तो जनाब इस देश के मुसलमान को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। वो इसलिए नहीं पड़ेगा क्योंकि इनका बच्चा मरने से बचेगा और कल को हम लोगों की भी जान बचेगी। भाई, आपने इस देश के अंदर गाय लंपी वायरस से मरी तो इन सब के हलक सूख गए, क्योंकि सरकार मोदी जी की है, सरकार योगी जी की है, और मोदी और योगी के सरकार के खिलाफ अगर कोई दिखाएगा तो यूपी में काबा, यूपी में एफआईआर बा, यूपी में बुलडोजर बा, वो बुलडोजर आपके घर पर चलेगा। इस सरकार की इतनी बुरी हालत है।
लोग सोशल मीडिया पे आवाज़ उठा रहे हैं I support Monu Manesar. Support कर रहे हैं जो सनातनी है वो सपोर्ट कर रहे हैं।
भाई, मैं कहता हूं, देखिए, मैं मैं सीधी बात मैं आपको एक कहता हूं कि क्या कहते हैं, मैं कहता हूं कि we want justice, we want justice for Nasir और जुनेद। हमें जस्टिस चाहिए भाई, न्याय चाहिए उस व्यक्ति के लिए जिन व्यक्ति की हत्या हुई है। मैं आपसे कहता हूं कि अगर कोई अपराधी भी है तो अपराधी को सजा देने का हक और अधिकार इस देश की जुडिशरी को, इस देश की न्यायपालिका को है, आपको नहीं। और जो लोग आज धरने और प्रदर्शन कर रहे के उनको सपोर्ट दे रहे हैं, उनकी हलक कब सूख गई थी? जब लंपी वायरस के चलते वहां पर गाय मर रही थी, तब आपकी हलक के ऊपर बैंड लग गया था, आपकी हलक में फेविकॉल अटक गया था, या फिर तब आपके घर में पांच सौ रुपए नहीं आए थे धरना प्रदर्शन करने के लिए। चलिए मेरे साथ, मैं भी करता हूं धरना प्रदर्शन, चलिए गोवा करेंगे धरना प्रदर्शन, नहीं करेंगे, वहां बीजेपी की सरकार है भाई, वहां पर गाय का गोश्त कटता है, चलिए वहां पर।
गोवा क्यों जाएँगे? गोवा क्यों जाएँगे?
दूसरी बात ये, बीजेपी के नेता के घर के बाहर धरना प्रदर्शन करिए। जो बीजेपी का नेता बोला मैं बीफ खाता हूं ना, इससे मुझे आपत्ति है ना मेरी पार्टी को, चलिए मैं भी चलता हूं आपके साथ, करेंगे आप उसके घर के बाहर धरना प्रदर्शन। है आप में हिम्मत? क्योंकि आप अपना धर्म और अपना जमीर भाजपा के नेता यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पैर के आगे और अमित शाह जैसों के आगे गिरवी रख के आए हुए हैं। और आप जैसे लोग जब तक अपना जमीर बेके रखेंगे।
आप आप जो है प्रधानमंत्री मोदी का जो है लगातार टारगेट कर रहे हैं।
जी
अब बात हो रही है क्या नाम है मोनू मानेसर की हो रही है आप मोदी जी को बीच में ला रहे हैं।
जी, एक बात आप मुझे बताइए, जो व्यक्ति जो व्यक्ति सुन लीजिए, सुन लीजिए, अभी राजस्थान सरकार ने, राजस्थान पुलिस ने क्या अल्टीमेटम दिया है, आप रहते हैं अपडेट में, आपको पता है?
आप आप सवाल तो कांग्रेस सरकार से भी तो कर सकते थे। मामला तो मामला तो राजस्थान का है ना। बताइए ना। बताइए ना।
पत्रकार आप हैं, आपने मेरे से कहा कि आप मोदी जी को टारगेट क्यों कर रहे हैं, आप दीजिए जवाब।
बताइए। आप डीएनए के बारे में पूछ रहे हैं डीएनए के बारे में पूछ रहे हैं जो मैच किया है क्या पूछ रहे हैं बताइए ना।
क्या क्या आप, आप, आपको पता है ना, आप बताइए मुझे, मैं तो बता ही दूंगा।
बताइए ना
सुन लीजिए, ये आधा अधूरा ज्ञान लेके जो आते हैं ना घर से चलकर, राजस्थान पुलिस ने ये कहा है कि भैया हमने नहीं भगाया उसे, सरकार के द्वारा, हरियाणा पुलिस के द्वारा भगवाया गया है।
नहीं आप बताइए ना।
आपने देखा उसको सुनकर किस प्रकार से कार्रवाई नहीं करने दी जा रही है, वो आपने देखा? किस प्रकार से राजस्थान पुलिस के ऊपर ही उल्टे मुकदमे दर्ज होने, वो आपने देखा
अच्छा नासिर और जुनैद को उठाया कहाँ से गया था?
है?
उठाया कहाँ से गया था?
कहां से गया था आप बताइए?
आप बता दीजिए।
नहीं नहीं, आप मुझे बताइए, उनके साथ उनकी हत्या कहां से हुई, उठाया क्या?
नहीं आप बता आपके पास आपके पास नॉलेज है आपके पास नॉलेज है तो आप बता दीजिए।
अरे भैया, नासिर और जुनैद की हत्या हुई है, नासिर और जो जुनैद की जो हत्या हुई है वो हरियाणा के अंदर हुई है, हरियाणा के अंदर उनकी गाड़ी में आग लगाया गया ना, है?
उठाया कहाँ से गया था?
हरियाणा के अंदर गाड़ी के अंदर उनकी आग लगाया गया है ना, उठाने की बात छोड़िए, हत्या कहाँ हुई है?
साथ ही राजस्थान पुलिस कहाँ थी?
नहीं नहीं, मैं आपसे पूछता हूँ, हत्या कहाँ हुई है उनकी?
राजस्थान पुलिस कहाँ थी? कांग्रेस की सरकार कहाँ थी तब?
भाई हत्या कहाँ हुई है? दूसरी बात ये कि जब देश के प्रधानमंत्री आकर ये बता सकते हैं, आप कहते हैं ना मोदी जी को क्यों बोल रहा हूँ, भाई जब देश का प्रधानमंत्री आकर ये बता सकता है आम काट के खाऊं या चूस के, तो देश के प्रधानमंत्री इस बात की ज़िम्मेदारी नहीं लेंगे।
कांग्रेस की सरकार
चलिए आपने इसकी कही, जो उत्तर प्रदेश के अंदर बेटी को और माँ को जला दिया गया, वहां किसकी सरकार है? वहां बोले योगी जी, वहां बोले हरियाणा के खटारा मुख्य खट्टर मुख्यमंत्री, सुन लीजिए, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर, वो बोले, एक बार भी बोले हरियाणा के मुख्यमंत्री, हरियाणा के मुख्यमंत्री मिलने के लिए गए पीड़ित परिवार से, राजस्थान के तो गए मुख्यमंत्री, हरियाणा के मुख्यमंत्री गए मिलने के लिए, पीड़ित परिवार को मुआवजा भी दिया, गए मिलने के लिए।
कार्रवाई हुई है, कार्रवाई हुई है ना? कार्रवाई हुई है ना? कार्रवाई हुई है ना उत्तर प्रदेश के अंदर?
हाथरस के परिवार में बेटी को ज़िंदा जला दिया गया, लेकिन आज तक उसके घर परिवार को मुआवजे में वो जो सरकारी नौकरी की बात थी वो आज तक नहीं मिली। सवाल किया आपने? किया आपने सवाल? मॉब लिंचिंग के नाम पर जब उत्तर प्रदेश में लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया, तब आप कौन सी नींद में सोए हुए थे? बताइए, कहां थे आप तब?
लेकिन लेकिन मोहित शर्मा, सवाल यह है कि आप जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी को जो है आप जितने विपक्ष पार्टी के जितने भी नेता हैं वो टारगेट कर रहे हैं, वो ये कह रहे हैं मर जा मोदी, मर जा मोदी, लेकिन मोदी जी कहते हैं, देश कह रहा है कि आजा मोदी, आजा मोदी।
अरे भाई, अरे भैया, देश कह रहा है कि मोदी जी चले जाओ, मोदी चले जाओ मोदी जी। जैसे ये कह रहे थे ना, बहुत हुई महँगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार, तो अब जनता कह रही है बहुत हुई महँगाई की बार, अब की बार माफ कर दे यार। ये कह रही है देश की जनता कि मोदी जी अब माफ कर दो, बहुत हो गया अत्याचार, बहुत लड़ा लिया भाइयों को, बहुत मरवा दिया। अरे भैया, ये भाई लोग जो हैं, जो आज हम आपस में लड़के मर रहे हैं, अगर यही हमारी सरहद की हिफाजत के लिए खड़े होंगे तो हमारे देश की जो वो आर्मी है उसमें बढ़ोतरी होगी।
देश हित।